दोस्तों नमस्कार, Study Portal में आप सबका स्वागत है। दोस्तों हिस्ट्री के CHAPTER नंबर 19 में आप सबका स्वागत है। इससे पहले हम एंशिएंट हिस्ट्री कर चुके, MEDIEVALHISTORY हमने हाफ कर ली है और हम कंटिन्यू इसको मॉडर्न हिस्ट्री तक लेकर चलेंगे। लगभग 45 से 50 लेक्चर आपके पूरे इतिहास में रहेंगे। एंशिएंट, मिडवल, मॉडर्न पूरा कवर कर रहे हैं, हैंड रिटन नोट्स के साथ कवर कर रहे हैं ताकि आप लोगों को समझने में और पढ़ने में आसानी रहे। तो आज का चैप्टर हमारा है सैयदवंश यानी SAYYIDDYNESTY। 1414 से लेकर के 1451 तक का कार्यकाल इसका माना जाता है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए पूरी हैंड रिटन नोट्स की तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर लीजिए, और अगर कोरियर से चाहिए तो आप लोग हमारा ये number eight double four seven four one zero one zero eight इस पर कॉल या व्हाट्सएप पर बात करके मंगवा सकते हैं। सैयदवंश में सबसे पहले नाम आता है खिज्रखान का। खिज्रखान का कार्यकाल चौदह से चौदह से चौदह सौ इक्कीस ईस्वी तक रहा। सैयदवंश के विषय में प्रामाणिक सूचना का स्रोत याह्या बिन अहमद सरहिंदी की एकमात्र पुस्तक तारीख-ए-मुबारकशाही है। याद रखना भाई, याह्या बिन अहमद सरहिंदी की पुस्तक तारीख-ए-मुबारकशाही से हमें सैयदवंश के प्रमाण मिलते हैं। सैयदवंश का संस्थापक खिज्रखान था। सल्तनत काल में शासन करने वाला वह एकमात्र शिया वंश था। खिज्रखान ने सुल्तान की उपाधि धारण नहीं की, बल्कि उसने रैयतएआला की उपाधि धारण की थी। किस चीज की उपाधि? रैयतएआला। खिज्रखान तैमूर लंग का सेनापति था। भारत से लौटते समय तैमूर लंग ने खिज्रखान को मुल्तान, दीपालपुर और लाहौर का शासक नियुक्त किया था। खिज्रखान तैमूर के पुत्र शाहरुख को नियमित रूप से कर भेजता था। ये कहा जाता है कि जब तैमूर लंग भारत से वापस गया तो अपने कुछ हिस्से वो खिज्रखान को देकर गया था। तो ये कहा जा सकता है कि इस क्षेत्र में खिज्रखान तैमूर लंग का औपचारिक उत्तराधिकारी था। खिज्रखान अपने सिक्कों पर तैमूर तथा उसके पुत्र शाहरुख का नाम अंकित करवाता था तथा खुतबे में भी शाहरुख के नाम का उल्लेख करता था। यानी औपचारिक रूप से तो खिज्रखान को ये पद मिला हुआ था उसके उत्तराधिकारी का, तैमूर का, लेकिन संवैधानिक रूप से यह शाहरुख का ही पद था, क्योंकि खिज्रखान ने अपने आप को घोषणा रूप, घोषित रूप में कभी उत्तराधिकारी नहीं माना, वो रैयतएआला की उपाधि से संतुष्ट था। उसने एक संप्रभुत्व संपन्न शासक के रूप में शासन नहीं किया, बल्कि वह तैमूर के पुत्र और उत्तराधिकारी शाहरुख के प्रतिनिधि के रूप में शासन करता रहा। खिज्र की मृत्यु 20 मई 1421 ईस्वी में हुई थी।
फिर नाम आएगा मुबारक शाह का। 1421 से लेकर 1434 ईस्वी तक का कार्यकाल मुबारक शाह का था। खिज्रखान के बाद उसका बेटा मुबारक खान, मुबारक शाह के नाम से मई 1421 को दिल्ली का सुल्तान बना। मुबारक खान सैयद वंश का सबसे महान और शक्तिशाली राजा था भाई। उसने 1433 ईस्वी में यमुना नदी के तट पर मुबारकाबाद नामक एक नया नगर बसाया था। मुबारक शाह ने शाह की उपाधि धारण की थी। अपने नाम का खुतबा उसने पढ़वाया और अपने नाम के सिक्के उसने प्रचलित करवाए थे। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि सैयद वंश के किस राजा ने अपने नाम का खुतबा पढ़वाया और अपने आम नाम के सिक्के चलवाए और शाह की उपाधि उसने धारण की। ये सब काम मुबारक शाह के थे। उसने स्वयं को सुल्तान भी घोषित कर दिया था। खुतबे में तैमूर के वंशजों का नाम उसने हटा दिया और अपने नाम के खुतबे वो पढ़वाने लगा तथा राजत्व, राजस्व के रूप में सभी पर राजत्व जैसे कह सकते हैं आप लोग के रूप में सभी प्रतीकों का उपभोग उसने आरंभ कर दिया था। याह्या बिन अहमद सरहिंदी को मुबारक शाह का संरक्षण प्राप्त था। ये माना जाता है क्योंकि याह्या बिन अहमद सरहिंदी ये एक समय का, उस समय का सबसे महान लेखक माना जाता है। इसी की किताब से हमें सैयद वंश का पता चलता है और मुबारक शाह का संरक्षण उसको प्राप्त था। उसके राज्य में लिखा पढ़ी का काम, रचनाओं का काम याह्या बिन अहमद सरहिंदी किया करता था। मुबारक शाह कभी विदेशी स्वामित्व को स्वीकार नहीं किया था, किंतु खलीफा के प्रति वह निष्ठावान जरूर था और यमुना नदी के किनारे मुबारकबाद नामक एक नगर उसने बसाया था। फिर नाम आता है मोहम्मद शाह का। 1434 ईस्वी से 1445 ईस्वी का कार्यकाल। मुबारक शाह के बाद उसका दत्तक पुत्र मोहम्मद शाह गद्दी पर बैठा। मोहम्मद शाह एक अयोग्य शासक सिद्ध हुआ। अपनी अयोग्यता के कारण सैयद वंश का पतन का मार्ग उसने प्रशस्त कर दिया, यानी वहीं से सैयद वंश उतार की तरफ था, उसका जो है पतन अब निश्चित हो चुका था। किंतु वजीर सखरुल मुल्क ने साम्राज्य की लंबे समय तक देखरेख की तथा प्रशासन की बागडोर उसके ही हाथों में बनी रही।
मोहम्मद शाह ने बहलोल लोदी को अपना पुत्र कहकर पुकारा तथा खाने खाना की उपाधि उसको प्रदान की। 1445 ईस्वी में मोहम्मद शाह की मृत्यु हो गई। ये भी याद रखना है आप लोग। उसके बाद नाम आता है अलाउद्दीन आलम शाह का, 1445 से चौदह ईस्वी। मोहम्मद शाह के बाद उसका पुत्र अलाउद्दीन आलम शाह, अलाउद्दीन आलम शाह की उपाधि धारण करके गद्दी पर बैठा। यह सैयद वंश का अंतिम शासक था जो अपने वंश के शासकों में सर्वाधिक अयोग्य सिद्ध हुआ। अब अगर हम बात करें इसमें तो कई सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनेंगे। इसके समय में यह कहावत थी, देखो शाह ए आलम का राज्य दिल्ली से पालम तक है। आप सोच सकते हो छोटा सा राज्य बन गया, संकुचित राज्य हो गया और बिल्कुल भी उसके पास अभी बहुत बड़ा राज्य होने की उम्मीद नहीं थी। अलाउद्दीन आलम शाह के समय में दिल्ली सल्तनत के शासन की बागडोर सैयदों से निकलकर लोदियों के हाथ में चली गई। अलाउद्दीन आलम शाह की मृत्यु के बाद उसका दामाद और जौनपुर का राजा या शासक हुसैन शाह ने बदायूं को अपने राज्य में सम्मिलित कर लिया। इसके साथ ही सैयदों के शासन का अस्तित्व समाप्त हो गया तथा बहलोल लोदी ने लोदी वंश के नाम से एक नए राजवंश की स्थापना कर दी। सैयद वंश का शासन लगभग सैंतीस वर्षों तक रहा। सैयद वंश 1414 से चौदह का जो कार्यकाल है, उसमें सबसे पहले हमने बात की खिज्रखान की 1414 से 21 का कार्यकाल। इसने सुल्तान की उपाधि धारण नहीं की, रैयतएआला बना रहा और इसने शाहरुख के नाम के खुतबे बढ़वाए, उसी के नाम के सिक्कों पर उसका नाम अंकित करवाया और उसी को वो राजस्व भेजता था। दूसरा नाम आया मुबारक शाह, जो इस वंश का सबसे शक्तिशाली राजा बना। इसने सुल्तान की उपाधि अपने आप को दी और इसने विदेशों में राजस्व भेजना और शाहरुख वगैरह को देना बंद कर दिया। फिर नाम आया मोहम्मद शाह, अय्यास था, नकारा था और सैयद वंश पतन की तरफ इसने बढ़ा दिया। और आखिरी नाम रहा अलाउद्दीन आलम शाह, जो कंप्लीट रूप से बिल्कुल नकारा बना और इसके समय में दिल्ली से पालम तक का राज्य बच गया। यानी आप कह सकते हैं दिल्ली भी दिल्ली में और पालम भी दिल्ली में। आज के समय आप देखेंगे तो इस हिसाब से देखेंगे तो मुश्किल से 15 20 25 किलोमीटर का एरिया बचता होगा। तो बिल्कुल संकीर्ण राज्य इसके संकुचित इसका हो चुका था। तो ये सारी चीजें आपको लोध इसमें सैयद वंश में देखनी है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने डिस्कस किए हैं और आमतौर पर जो जो क्वेश्चन बनते हैं वो सारे हमने यहाँ पर डिस्कस करने की कोशिश की है। सबसे पहले सैयद वंश के कार्यकाल के बारे में पूछा जाता है, फिर सैयद वंश की सूचना का स्रोत क्या है, तारीख-ए-मुबारकशाही है, किसकी रचना है? याह्या बिन अहमद सरहिंदी की है। संस्थापक पूछा जाता खिज्रखान आ गया। उपाधि कौन सी ली, कौन सी नहीं ली, किसका वंशज रहा, ये आपने देख लिया। और उसके बाद तैमूर का और उसके पुत्र शाहरुख का जिक्र आपने देखा। उसके बाद हम आप मुबारक शाह की तरफ आए। शक्तिशाली था, सबसे फेमस, उसी को इसी का वंश का सबसे शक्तिशाली माना जाता है। नगर नगर मुबारकबाद बसाने की बात हमने की यहाँ पर, और कौन उसके संरक्षक में कवि लेखक रहे ये डिस्कस कर लिया। तो यानी तमाम वो चीजें हमने यहाँ पर पढ़ी हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा MEDIEVALHISTORY, मॉडर्न हिस्ट्री और एंशिएंट हिस्ट्री के क्रैश कोर्स आ चुके हैं जो हम लोगों ने पीपीटी बेस्ड पर अच्छे से बनाए हैं, जिनको लाखों बच्चों ने देखा है, उनको भी जाकर देख लीजिए। नोट्स ऑर्डर करने के लिए इस नंबर पर कॉल कर लीजिए। पीडीएफ चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन से जल्दी डाउनलोड कर लीजिए, वो आप लोगों के लिए अवेलेबल है। सैंपल की आप लोगों को मुझे लगता है जरूरत नहीं है, क्योंकि ये सब जीता जागता सैंपल आपके सामने है और सब अच्छी राइटिंग में है, अच्छा कंटेंट हमने दिया है और हमने कोशिश की है कि आप लोग जो भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करें उसमें यहाँ से क्वेश्चन बने। और अगर आप कंपटीशन एग्जाम की तैयारी नहीं कर रहे हैं तो भी आपको पढ़ना चाहिए भारत का इतिहास क्या रहा है, हमारा एंशिएंट, हमारा मिडवल, हमारा मॉडर्न, ये इतिहास पूरा होना चाहिए। ज्योग्राफी आपको आप पता होनी चाहिए, पॉलिटी आपको पता होना चाहिए, इकोनॉमी आपको पता होना चाहिए, क्योंकि एक सभ्य नागरिक होने के नाते, एक देश का नागरिक होने के नाते आपको अपने अतीत को नहीं भूलना चाहिए। नहीं पढ़ पाए तो आपको याद होना चाहिए। धन्यवाद, शुभकामनाएं।